महराश्ट्र विधान सभा चुनाव दो हजार चौबीस धुले जिले में 115 में से 13 उम्मीद्वारों के नामांकन रद्धूले 30 اکٹوبر 2024 महराश्ट्र विधान सभा चुनाव 2024 के लिए धुले जिले के 5 विधान सभा क्शेट्रों में किल 115 उम्मीद्वारों ने अपने नामांकन पत्र दाखिल किये थे आज नामांकन पत्रों की च्छानबीन के बाद 115 में से 13 उम्मीदवारों के नामांकन अवैद पाए गए जबकि 102 उम्मीदवारों के नामांकन वैद घोशित किये गए हैं यह जानकारी चुनाव शाका द्वारा दी गई साकरी विधान सभाक शेत्र पाँच में 33 उम्मीदवारों ने नामांकन दाखिल किया था जिन में से 3 उम्मीदवार वसंत 12 सूर्य वन्शी, मीनाक्शी प्रविन चौरे और भुरिया यादव मोरे के नामांकन पत्र अवैद पाए गए अब 30 उम्मीदवार इस क्शेत्र से चुनावी मैदान में रहेंगे धुले ग्रामीन विधान सभाक शेत्र 6 में 18 नामांकन दाखिल हुए थे जिन में से तीन उम्मीदवार बाजी राव हिरामन पाटील, यश्वन्त दामु खैरणार और गुलाब राव धुन्डू कोतिकर के नामांकन रद्द किये गए हैं इस क्शेत्र में 15 उम्मीदवारों के नामांकन वैद है दुले शहर विधान सभाक शेत्र 7 में कुल 25 नामांकन पत्र दाखिल हुए थे इनमें से पाँच उम्मीदवार मुहम्मद मेहमुद लहसन, जफर अब्बास अंसारी, अशोक शंकर पाटील, भारती मनोज मोरे, अंग धीरज प्रकाश चोरडिया और केकान राजेंदर माधव के नामांकन अवैद पाए गए हैं अब यहां 20 उम्मीदवार शेष हैं अब यहां 20 उम्मीदवार चुनावी मैदान में रहेंगे शेरपूर विधानसभा शेतर पांच में दाखिल हुए तेरा उम्मीदवारों के सभी नामांकन वैद पाए गए हैं विधानसभा चुनाव के लिए नामांकन वापसी की अंतिम तिथी चार नमंबर है जबकि मतदान 20 नमंबर को और मत करना 23 नमंबर मान 2024 को होगी